नमस्कार जी नमस्कार जी थोड़ा सा गोड़े को अगर पेशावेशाब रुख जाए उसके बारे में आपके पास जो पुराना कोई नुक्सा है वो थोड़ा शेयर करिया है एकछल बात तो यह है यह जो थे थोड़ी खतर्णाग है इसमें क्या होता ज्यादाा थैक पकत्री होती है पर थिके वजह से बसादा अच्छा और अपन न से बताया है तहां इसलिए वीडियो में गोडियो को न dreamed बिल्कुल बिल्कुल तो यह दिखत भी बढ़ियाती है और जो रस्ता उसमें पत्री आजाती इसी वज़े से वह नहीं आता है कई लोग अभी बात चल लाए ती कि बोलते हैं बिर्ची लगा दे उपर कुछ नहीं है। लगाने के लाइक चीज़े यदी लगाना चाहे कोई तो अचार भी तो अपने सुनार हम के पास्म माता हूं अधा हूं कल्मिक शोडा कल्मी शोडा कल्मिक शोडा वो लगाए सुना मेने कलमी सोडा तो तो लगाने में तो घो लगाएँ कलमी सोडा उसके लिंक के वह जिसे उसको निकाल के चारे कंगोल तक लगा सकते हैं वो लगा दे उससे ठंड हो जाती है आच्छा बाकि अपन एक दम उसको इंजेक्शन देके पिसाब करवाते हैं उसमें भी दीकत हो पानी की कमी आजाती है पिर चकर ये पिसाब अपन जो चीज देंगे उससे पिसाब ज़्यादा बनेगा बनेगा लेकिन साथे आगे रस्ता बंध है तो प्राइब उसमें वह भी नहीं कर सकते है तो शिस्टो नाम की गोलीां आती है सिस्टों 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 गोलीए वो पांस पांस गोळ्य एक ताइम में देन ले लिए तसए जो पत्री औप टर जाए उस्टा घाए तो ये छिग हएर जुश्याराइन आप जो बता रहे हो जिसके ज़्यादा प्रोब्लम आती है उसे के लिए ज्यादा बार बार आती है उसके पठ्री है ठीक है एकात बार कभी कोई प्रोब्लम है तो फिर अधिरमी गूर्मी तो एक तो यह नगा सकते उपने पास एक इलाज रहता है जैसे जा कोई केते थोड़ी सक्कर पिलाओ यह जाती है थोड़ी मीठी देज करनी है उसको पत्ती डालेंगे वह भी काम करेगी तो यह ज्यादा तर तो लोग जिसे पेसाब की तकलीब हो तो डायेट वह आपने इंजेक्शन लगा देते हैं क्या ना वह वह क्या है आता ना वह लेते हैं शोटकट में करते हैं वह ठीक नहीं एकर इसी लेकिन वह खतरनाक चीज़ यह पेसा बनाएगा ज्यादा परेशर ज्यादा देगा और आगे रस्ता बंदे तो वह करने साथ चाहिए देशी इलाज करें कलमी सोडा वाला और कोई दिमाग में आपके बस मेरे दिमा कितना पानी होना चीए अगर नहीं पीता है तो फिर क्या करें गोड़ा क्या उस्टेम कोलीक में है तो पीए गानी नाटक करेंगे अपने यह करेंगे श्रीज से भर भर के उसको तक श्रीज है थीख है आदा लीटर में कम से कम चारशु ग्राम नाट भूले का करेंगा तो भी है जाएगा विल्कुल उसमें शक्र ज्यादा डाल में सक्कर की मात्रा थोड़ी ज्यादा रखें है ज्यादा करके वर बार-बार हो रहा है तो आप गोली पत्तरी की की पांच टाइम एक रेगुलर, उसे भूँटरी का मित पत्तरी 一 любов कि जाए, या साइड में चोबशां कि जिसे देना है इसे पांच हैं तक भूँट पांच है विटत गॉड़ा गोली अंदर पत्री हो गित कट जाईगा牛ग कटेंगी, जो गोड़ी वाला सिस्टम है वही इंग वगरा है अजवाइन है लड़ू बना के खिला दो यही चीज़ है अब बताए ही ता हूँ जैसे दारू वाला भी है जैसे एक चीज में और जानकरी चाहरा हूँ जैसे गोड़ा है गोड़े को दर्द है अपन कैसे पेचाने कि इसको पैसाब वाली तकलीव होरी है लीद वाली हो देखके ножकुग मतलगा पेट को लेकिन निचे से जो पेट ना पिसाब की तकलीग और थोड़ा लमबा लंबा होगा उपर और थोड़ा लंबा रहेगा जो जो मोर है उसको दबाने लग जाए यह पेसाब वाली और लीद वाली को लिक में ज्यादा तर बेठेगा और लोटेगा जैसे लोट रहा है और यदी खीच रहा है तो फिर पेसाब आलिए यह क्या है यह काई नय नय जो बंदे हैं उनको पता नहीं चलता है क्योंकि द्यान नहीं रख पाते हैं जिसे खुला छोड़ रखा गोड़ा अब वह कहां लीद की का पेशाब की कुछ पता ही नी चलता है पानी पिया यह भी पता नहीं है अगर यह जिसे कोलिक पेसा वाली हो रही है और वह पानी कम पी रहा है तो उसके लिए पानी है कैसे पिलाया जाए पूर चलता होँ उसके अगर बीसे कोई ने टीलार पीषा सरी जरीमा नहीं जाद़ा पी रहा है तो उल्टा होँ आजे बिल्कुल सही है तो अपन इस चीज का ज्यान रखें यदि पानी कम पी रहा है तो उसको कैसे बिलाऊ है पानी कम पी रहा तो उसको ऐसी चीजे देऊ जो उसके विफ्रीत हो सर्दी गर्मी के सवाव बदल दो पानी का सवाव बदल दो जिसे का हाजी जिसे हम तो यह करते हैं जिसे पैसाब की पीज़ाटो एक रोगा इक इसे प्यज़ाइए यह लाल पर नाता है वो गर्मी की वज़े से गोडियों में कई बार लाल है जिसे खून तो आ रहा है इसा पेट में गर्मी है उसके उनको यह जो अपन बात कर रहे हैं हां जी यह शौंफ वगेरा मिश्विये इलाच यह चिली देनी चाहिए यह थंद इस तासीर को ठंडी कर दे पानी कर देती है इसन पानी पंड़े आठटला होटा है कि यह अठेक श्वात है ने कि पर अधन नहीं कि अपन के अधन के अलया टरहेँ उसको फ्सको थोड़ा और और चाहसे लावाद में जूरी है तो उसकी आथ बदल दू को ओऊ शाला जयादा पीने इलगा से लिवाया अप्ड़ा भी जानवर्गो में का आदत होता है तूस्से बॅर पिली या वो फिर नहीं किनय प्शो करेंगो जू बआने गर रखो एव गर भरें ऑनी पाना डाल के हीला दो तो तो और कुछ यहीं बात है ठीक है सर बहुत धन्यवाद आपका कीमती समय लिया और आपके अनुभव का जो हमारे नए और भाई है उनको फाइदा मिले किसी भाई को कुछ थेंक यू सर धन्यवाद झाल